नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, mithun rashi के जातकों को बताना चाहेंगे कि सूर्यदेव का राशि परिवर्तन 18 अगस्त से होने वाला है और 18 अगस्त के बाद लगातार 108 दिनों के अंतराल में आपको अलग-अलग क्षेत्रों से बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होकर रहेंगी। तथा सूर्यदेव ग्रहों के राजा हैं और ग्रहों के राजा का राशि परिवर्तन mithun rashi के व्यावसायिक जीवन, व्यापारिक जीवन पर कौन-कौन सा असर डाल सकता है, कौन सा प्रभाव आपको देखने को प्राप्त होगा, किस प्रकार के कार्य को करना आपके लिए शुभ हो सकता है और सूर्यदेव के राशि परिवर्तन के बाद आपके जीवन में कौन सा बड़ा खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाला है, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि सूर्य ग्रह का राशि परिवर्तन आपके जीवन में बहुत बड़ी खुशखबरी आपको दिलवाने वाला है तथा आपको अलग-अलग क्षेत्रों से बड़ी-बड़ी खुशखबरी भी प्राप्त होने वाली हैं। आपको बहुत सारा धन भी किसी नए तरीके से प्राप्त हो सकता है। आपके जीवन में आने वाले तमाम प्रकार के दुखों का अंत होगा, बशर्ते आप सूर्य के राशि परिवर्तन के बाद किसी भी महत्वपूर्ण निर्णय को आप किसी के बहकावे में आकर न करें। सोच समझकर आप अपने विवेक से कार्य करने की कोशिश अवश्य करें। मित्रों, mithun rashi वाले लोगों की किस्मत भी सूर्य के राशि परिवर्तन के योग से बदलने वाली हैं। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे हो सकते हैं। आप किसी नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं जो आपके लिए फायदेमंद होगा, आपके परिवार के लिए फायदेमंद रहेगा। नए कारोबार की शुरुआत करने के लिए भी यह समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है। खुशियां ही खुशियां मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं। व्यापारियों को भी व्यापार में अप्रत्याशित परिणाम मिल सकते हैं और कुछ पुराने कार्य को भी आसानी से हल कर सकते हैं। आपके कुछ पुराने कार्य भी हल हो सकते हैं। आपके द्वारा की गई कड़ी मेहनत भी रंग लाने वाली हैं। भागीदारों के सहयोग से आप अपने कारोबार में कुछ नया बदलाव कर सकते हैं, कुछ नया अपने जीवन में कर सकते हैं। अचानक लाभ प्राप्ति होने के योग बन रहे हैं। आने वाला समय में धन कमाने के नए साधन भी प्राप्त होंगे। आपका शुभ समय शुरू हो चुका है। आप कारोबार के क्षेत्र में लगातार सफलता को हासिल कर सकते हैं। सामाजिक क्षेत्र में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत रहने वाला है। पारिवारिक पारिवारिक जीवन में भी आपके सुख शांति बने रहेंगी। जीवन साथी और बच्चों के साथ बेहतरीन समय व्यतीत कर सकते हैं। घर परिवार में मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है और कुछ महत्वपूर्ण लोगों से संपर्क भी स्थापित हो सकते हैं। मित्रों, सूर्य का राशि परिवर्तन आपके जीवन में तेजी से प्रगति करने में आपकी सहायता कर सकता है और सफलता में भी आपको नई मिसाल स्थापित करने में कामयाबी दिला सकता है। आप सूर्य के राशि परिवर्तन होने के बाद आपको वाहन सावधानी पूर्वक चलाने का प्रयास जरूर करना चाहिए। आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखने होंगे और आपके घर में कुछ मनोरंजन के नए कार्य हो सकते हैं, नए अवसर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। तीन तरीकों से आपको धन की प्राप्ति होंगी। पहला, व्यावसायिक तौर पर, दूसरा, आपके बुद्धि, दिमाग और किसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करके, तथा चौथा, आपको कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। सूर्य के राशि परिवर्तन के बाद भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपके ऊपर सबसे अधिक रहेंगे, जिनसे आपको अपने कारोबार में पहले से ज़्यादा अधिक धन लाभ हो सकता है। सोच समझकर आपको काम करने की जरूरत रहेगी। आपका काफ़ी मान सम्मान बढ़ सकता है। नौकरी करने वालों को पदोन्नति मिल सकती है। इसके अलावा सैलरी में भी बढ़ोतरी हो सकती है। इस समय भगवान भोलेनाथ का नाम लेकर जिस भी कार्य की शुरुआत करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेंगी। आपका बिजनेस और व्यापार ऊंचाइयों पर रहेगा और अगर आप कोई व्यवसाय करते हैं तो आपको उसमें भी दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होंगी। भाग्य और किस्मत दोनों का साथ आपको मिलने वाला है। आप कोई नया व्यवसाय शुरू कर सकते हैं, इनसे आपकी आर्थिक स्थितियों में बदलाव आ सकता है। परिवार की तरफ से आपको कोई बड़ी खुशखबरी भी प्राप्त हो सकती हैं तथा अलग-अलग क्षेत्रों से भी नई-नई जानकारियों को आप इकट्ठा कर सकते हैं। आपके संचार कौशल में बढ़ोतरी होंगी। आपके सोचे गए कार्य भी इस समय पूरे हो सकते हैं तथा सूर्य का राशि परिवर्तन आप लोगों की किस्मत को चमकाने में सहायता कर सकता है। माता लक्ष्मी की कृपा से आप लोगों की कुंडली में राजयोग बनने जा रहा है और कुछ ही घंटों में आप लोगों के घर में माता लक्ष्मी जी भी आने वाली हैं। माता लक्ष्मी जी का भी निवास होने वाला है। माता लक्ष्मी जी आप लोगों को मालामाल कर देंगी और आपको इन दिनों करोड़ों की संपत्ति प्राप्त होने वाली हैं। कुबेर देव की कृपा से आपका व्यापार भी चौगुनी तेजी से आगे बढ़ सकता है। बेरोजगार लोगों को नई नौकरी मिल सकती है। आपके जीवन में नए दोस्त भी बनेंगे। आप जीवन में लगातार आगे बढ़ते रहेंगे। आपके ऊपर से काम का बोझ भी कम हो सकता है। और अगर आप कोई बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो आप इन दिनों आसानी से कर सकते हैं। बिजनेस व्यापार में भी आपको उचित मुनाफे प्राप्त होंगे। माता लक्ष्मी जी की कृपा आप लोगों के लिए विशेष प्रकार की प्राप्त होंगी। यह समय आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा लाभ दिलवाने वाला है और आपको करोड़ों की धन संपत्ति भी प्राप्त होने वाली हैं। आप लोगों की सीधी नज़र जो है कुंडली में महादेव की पड़ने वाली हैं तथा आध्यात्मिक विकास हो सकता है। आपकी समस्याएं दूर होंगी, खुद को दूसरों के सामने खुलकर व्यक्त कर सकते हैं। धन केवल आवश्यक वस्तुओं पर भी खर्च किया जा सकता है। आपको इस समय किसी भी प्रकार का कोई भी गलत कार्य, गलत निर्णय लेने से बचने का प्रयास जरूर करना है। आपको संतान से सुख मिलेगा। आध्यात्मिक की आपकी भूमिका बढ़ सकती है। आप कुछ नए लोगों के साथ संपर्क में आ सकते हैं। मेहनत से अपार सफलताएं होने की संभावना है। वहीं सूर्य का राशि परिवर्तन विवाहित जोड़ों के लिए विवाह के योग अच्छे ला रहा है। आप विवाह कर सकते हैं। बच्चों के लिए यह समय खुशनुमा बीतेगा। पारिवारिक रिश्तों में मजबूती आ सकती है। आप चीज़ों को व्यवस्थित करने में ज़्यादा समय बर्बाद करने से बचने का प्रयास जरूर करें। चीज़ों को अपने आप में अनुभूति करें, अपने आप में समझने का प्रयास करें। आपको सकारात्मक और अच्छे परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे। आपके सोचने, समझने और इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी करने के विशेष मौके भी आपको अवश्य प्राप्त होंगे। तथा मित्रों, इस समय mithun rashi के जातकों के जीवन में बहुत बड़ी खुशखबरी अलग-अलग क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली हैं और खुशखबरी तो मिलेंगी, आप काफ़ी प्रसन्न भी रहेंगे तथा अपने जीवन में सकारात्मक और अच्छे परिणामों की प्राप्ति भी आप आसानी से कर सकते हैं, जिनसे कि आपकी खुशियां और भी दुगनी होंगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।